Hello Everyone, मेरा नाम Riya है और आज हम प्रीवियस ईयर में आए हुए मैप के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और इस वाली वीडियो में हम सिर्फ World Map के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और जो हमारी नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम इंडिया के मैप के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। ये जो क्वेश्चन पेपर्स हैं ये 2015 से लेके 2019 तक के हैं, यानी कि लास्ट ईयर के हैं। सो लेटेस्ट क्वेश्चन पेपर्स हैं। सो, सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन पेपर में से डायरेक्ट क्वेश्चन दिखा देती हूँ, जिससे आपको एक आइडिया मिल जाए कि क्वेश्चन पेपर में कैसे होगा। Then फिर हम स्लाइड्स पे डिस्कस करेंगे। सो क्वेश्चन नंबर 21 से आपके मैप शुरू हो जाएंगे और ये 5 मार्क्स के होंगे। पहले हिंदी में लिखा होगा, देन इंग्लिश में लिखा होगा। पहले आपको World Map मार्क करने को बोलेंगे, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 22 में आपको इंडिया का मैप मार्क करने को बोलेंगे। देन उसके बाद आपको एक मैप ऐसे देंगे जिसमें ये सारे लिखे ना A B C D, and then उसके बाद आपको एक खाली इंडिया का मैप देंगे जो आपको फिल करना पड़ेगा। सो, अभी हमारा मेन कंसंट्रेशन World Map पर है, तो अभी हम उसी के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। सो, अब हम 2019 का क्वेश्चन उठा रहे हैं जो उसमें आया था। Identify the 5 geographical features shown on the given political outline map of the world, A B C D E. So ये जो A B C D E है ये मैप में मार्क होगा, जैसे कि अभी हमने देखा। Write their correct name on the lines drawn near them. तो जो लाइंस बनी हुई थी उनके ऊपर नाम लिखना है with the help of following information. So ये कुछ हिंट्स देते हैं और ये खुद मार्क करके देते हैं। आपको देखना पड़ता है कि कौन सी स्टेट या कौन सी कंट्री कौन सी सिटी है, ये सब चीज़ें बतानी पड़ती है। तो सबसे पहले है एन इंडस्ट्रियल रीजन। सो ये मैंने ब्लैंक छोड़ा हुआ है जान पूछ के, क्योंकि इसका आंसर आप मुझे देंगे और वीडियो के एंड तक आते आते आपको पता चल जाएगा कि कैसे देना है। सो नेक्स्ट है अ मेजर सी पोर्ट। तो ये बी पर है, जैसे कि आप देख सकते हैं। सो इसमें बी नंबर कहाँ पे है, बी जो अल्फ़ाबेट है वो यहाँ लिखा हुआ है। सो हमें जब आप याद करेंगे कि सी पोर्ट है कहाँ पे, सो इसमें जो इस एरिया में है साउथ अमेरिका में, ये वाली साइड पर जो सी पोर्ट पड़ता है उसका नाम है वेलपेराइजो। देन सी है the terminal station of trans continental railway. Trans continental railway तो ऑस्ट्रेलिया का होता है और सी जो है वो ऑस्ट्रेलिया पे ही मार्क हो रखा है। यहाँ पे जो बिल्कुल एंड पे पड़ता है वो है पर्थ, और ये बहुत मैंने क्वेश्चन पेपर में देखा है। अभी आप देखेंगे तो आपको खुद समझ में आएगा। ये आपको पता होना चाहिए कि ऑस्ट्रेलिया में जो ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवे है उसका जो स्टेशन है एक बहुत इंपॉर्टेंट बिल्कुल एंड में पड़ता है पर्थ।
Then D है एन इंटरनेशनल एयरपोर्ट। सो आप ये नहीं कि भाई कहीं पे भी मार्क कर देंगे, अगर उन्होंने स्पेसिफाई करके दिया है कि भाई यहाँ पे बताओ। सो मैं थोड़ा सा जूम कर देती हूँ। सो अगर आप इसे ध्यान से देखेंगे तो एकदम से समझ में नहीं आ रहा। फिलहाल तो मैंने पेरिस लिखा हुआ है, इसलिए आप ईजिली बता सकते हैं कि भाई ये कौन से एयरपोर्ट की बात हो रही है। बट स्टिल अगर एग्ज़ाम में ऐसे नहीं समझ में आए तो आप इसके लिए एक और ट्रिक लगा सकते हैं। ये जो क्वेश्चन पेपर है आप उसमें ध्यान से देखिएगा, ये तो इंग्लिश वाला होता है हमारे लिए, राइट, और ये जो विजुअली इम्पेयर्ड कैंडिडेट्स के लिए होते हैं क्वेश्चंस, उनमें कभी कभार उन्होंने ऐसे पूछा होता है, जैसे कि वही क्वेश्चन जो था name any one international airport of France. So यहाँ पे फ्रांस है, तो इससे हमें पता चल गया कि वो जो कंट्री मार्क हो रखी थी वो फ्रांस है। अब मैंने काफ़ी क्वेश्चन पेपर देखे हैं, इसलिए ये एट्टी परसेंट ही सही जाता है। कभी कभार ऐसा होता है कि यहाँ पे जो दे रखा है वो अलग कंट्री होती है और जो हमें मार्क करके दे रखी है वो अलग क्वेश्चन होता है, वो अलग कंट्री होती है, बट एटी परसेंट तो ये सही जाता है, ये मैं आपको ऑनेस्टली बता रही हूँ। सो, जैसे कि यहाँ पे वो दे रखा है कि name any one international airport of France, तो आपको पता चल गया फ्रांस के बारे में, ये जो कंट्री मार्क करके दी थी उन्होंने वो फ्रांस की थी। सो, अब जब आप याद करके तो जाएंगे ही कि भाई फ्रांस का जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है फेमस वो है पेरिस। Then ई है मेगा सिटी, तो अब हमें मेगा सिटी बतानी है। सो, यहाँ पे इन्होंने मार्क करके दिया था। सो, यहाँ पे फिर से आप दोबारा से उस क्वेश्चन पेपर को देखेंगे और फिर यहाँ देखेंगे कि यहाँ पे mega city of Philippines, so Philippines की मेगा सिटी पूछी हुई है। अगर आपको मैप में समझ ना आए तो, वैसे तो आपको मैप को इतने अच्छे से प्रिपेयर करके जाना चाहिए, मतलब आप प्रैक्टिस करोगे तो अपना आप हो ही जाता है, आइडिया लग ही जाता है कि कौन सा, कौन सी कंट्री कहाँ पर है। बट स्टिल आपकी बुक के पेज नंबर 99 में ये सारी मेगा कंट्रीज़ बता रखी हैं, कंट्री और उनके mega cities, sorry mega country निकल गया मुँह से, कंट्री और उसकी मेगा सिटीज़ बता रखी है। सो ये तो आप याद करके जाना ही पड़ेगा। सो हमने, हमें पता है कि भाई फिलीपींस कहाँ पर है, तो अगर हम ये पता लगा सकते हो तो आप ये याद करके जाएंगे। अब आपने फिलीपींस ढूंढ लिया कि भाई वो जो मैप में मार्क हो रखा है वो फिलीपींस है, सो इससे आप इजीली पता लगा सकते हैं कि ये कौन सी मेगा सिटी है। मैनेलिया इसका नाम है। तो इस वजह से ये जो मेगा सिटीज़ हैं, जितनी भी कंट्रीज़ दे रखी है उनकी मेगा सिटीज़ के बारे में आपको अच्छे से याद करके जाना है। जैसे कि मान लीजिए इंडिया की तरफ कोई मार्क करके दिया रखा है, तो आपको पता है कि भाई इंडिया की जो मेगा सिटी है वो बॉम्बे है, दिल्ली है, तो आप उसके हिसाब से उसे लिख सकते हैं। Then next है क्वेश्चन पेपर 2018 का, और क्वेश्चन यही है, सेम ही है, उसमें बार बार नहीं पढ़ूंगी क्योंकि हर जगह सेम ही है, जिसमें मैंने आपको पहले ही बता दिया कि क्या है उसमें। स्टिल अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, बट इसमें कुछ ऐसा है नहीं, उन्होंने हिंट्स दे रखी है, मार्क करके देंगे वो खुद ही, और आपको देखना पड़ेगा कि भाई कौन सा, कौन सी कंट्री है, कौन सा स्टेट है, किस बारे में बात कर रहे हैं ये, ठीक है।
सो, अब ए पे बोला हुआ है a major sea port. So A है यहाँ पे, ये है ए, और यहाँ पे जो मेजर सी पोर्ट पड़ता है उसे कहते हैं हम नॉर्थ केप। सो इसमें भी अगर ध्यान से देखोगे तो कुछ समझ सा नहीं आ रहा, ये तो नॉर्थ केप मैंने लिखा हुआ है इसलिए पता चल गया कि कौन से मेजर सी पोर्ट के बारे में बात हो रही है, बट वैसे एकदम से समझ में नहीं आ रहा। सो, इसलिए हम क्वेश्चन पेपर में एक बार देखते हैं, क्या पता इस वाले सेक्शन पे हमें समझ आ पाए। सो, उसमें लिखा था सिर्फ अ मेजर सी पोर्ट, जैसे कि आप देख ही सकते हैं यहाँ पे जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में लिखा हुआ है ए का अ मेजर सी पोर्ट। सो अगर हम इस वाले सेक्शन में देखें जो विजुअली इम्पेयर्ड कैंडिडेट्स के लिए होता है, सो लिखा हुआ है major sea port of Norway, और नॉर्वे वहीं पे पड़ता है, इसका मतलब इन्होंने नॉर्वे के सी पोर्ट के बारे में पूछा है। सो इसका आंसर होगा नॉर्थ केप। देन बी है an international airport. So so इसका आंसर क्या होगा? नायरोबी। देन नेक्स्ट है a major industrial region, C पर है। सो, अगर आप इसे ध्यान से देखेंगे सो ये जर्मनी मार्क हो रखा है, तो जर्मनी में कौन सा मेजर इंडस्ट्रियल रीजन है? Ruhr region. Okay, then D है an important area of nomadic herding, जो मार्क हो रखा है यहाँ पे। सो एक इंपॉर्टेंट एरिया जो नोमैडिक हर्डिंग का है, that is islands of Madagascar. Then E पर है अ मेगा सिटी, इसका आंसर है साओ पोलो। सो अब है 2017 का क्वेश्चन पेपर, जिसमें ए बोला हुआ है a large country of Africa in terms of area. So यहाँ पे अफ्रीका की कंट्री पूछी हुई है, जिसका आंसर है अल्जीरिया। एंड आपको ये कंट्रीज़ जो हैं ये याद करनी पड़ेगी कि कौन से कंटिनेंट की सबसे कौन कौन सी बड़ी कंट्रीज़ हैं, ठीक है। देन नेक्स्ट है a major area of subsistence farming. So ये पूरा कवर करके दिखा रखा है उन्होंने और बोला हुआ है बताओ ये कौन सा एरिया है। सो ये है नॉर्दर्न यूरेशिया। देन नेक्स्ट है the terminal station of transcontinental railway. So ये अभी हमने थोड़ी देर पहले ही करा है, एक क्वेश्चन आया था। सो गेस करो क्या हो सकता है ये। इसका आंसर है पर्थ, जो अभी हमने डिस्कस किया था। देन नेक्स्ट है a major sea port. So North America में इस साइड पे कौन सा मेजर सी पोर्ट पड़ता है? न्यू ऑरलियंस। देन नेक्स्ट है E an international airport. South America में कहाँ पे है, इस साइड पे कौन सा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है? सैंटियागो। सो, अब हम 2016 का क्वेश्चन पेपर डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन पेपर मतलब इसके क्वेश्चन। सो फर्स्ट है a country with largest area in Africa, just अभी हमने डिस्कस किया है। आप मुझे अब भी कमेंट सेक्शन में बिना देखे बताएंगे, बिना पीछे आगे पीछे करे वीडियो को, कि कौन सी है लार्जेस्ट एरिया इन अफ्रीका, कौन सी कंट्री है।
सो वो है अल्जीरिया, जो हमने अभी अभी डिस्कस किया। देन नेक्स्ट है an an area of dairy farming. So B कहाँ पे मार्क हो रखा है, यहाँ पे ये वाला एरिया है जो डेयरी फार्मिंग का है। सो ये पड़ता है नॉर्थ ईस्ट यूएसए, मतलब ये नॉर्थ में है, ये साउथ में है, ये ईस्ट है। सो इस एरिया को नॉर्थ ईस्ट यूएसए ही तो कहेंगे। मेजर सी पोर्ट सी पे ये रहा, मेलबर्न ये रहा। सो हमें पता है कि पर्थ जो है वो यहाँ पे पड़ता है इस साइड पे, और मेलबर्न यहाँ पे। तो जो बिल्कुल एंड में है, एंड होता है वो मेलबर्न से होता है, और यहाँ पे जो एंड है वेस्ट का वो है पर्थ। देन है एन इंटरनेशनल एयरपोर्ट, सो इसका आंसर है बीजिंग। और फिर अ मेगा सिटी, तो इन्होंने मेगा सिटी के लिए यहाँ पे मार्क किया हुआ है। अब अगर हमें पता है कि भाई ये फ्रांस है तो हम इजीली बता सकते हैं कि फ्रांस की मेगा सिटी पेरिस है, क्योंकि हमने जो पेज नंबर 99 है उसमें अच्छे से पढ़ा हुआ था। अब हम डिस्कस करेंगे 2015 के क्वेश्चन पेपर में से मैप का क्वेश्चन। सो उसका फर्स्ट है ए पूछा हुआ है a country having the lowest rank in human development index 2003, और ये नेट पे इजीली मिल जाएगा। अगर आपने बुक एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ी है तो आपको वहाँ पे भी मिल जाएगा। सो इसका आंसर आप मुझे बताएंगे, ये मैंने मार्क नहीं किया है। हाँ यहाँ पे है, देख लीजिए, अफ्रीका की कोई कंट्री है। सो आप मुझे बताइए कि क्या है इसका आंसर। बी है a railway terminal station. So B यहाँ पे कहाँ मार्क किया हुआ है इन्होंने, यहाँ पे, ये तो तीन बार आ चुका है। पर्थ इसका आंसर है। अ मेजर सी पोर्ट का आंसर है वेलपेराइजो। और अभी हमने डिस्कस करा कि 2019 के क्वेश्चन में भी यही पूछा था, अ मेजर सी पोर्ट, और यहीं पे मार्क किया गया था, जिसका आंसर वेलपेराइजो ही था। देन डी है अ मेजर एयरपोर्ट, सो ये यहाँ पे मार्क किया गया है और ये रोम है, सो इसका आंसर है रोम। देन नेक्स्ट है अ मेगा सिटी, तो हमें पता है ये वाला जो पड़ता है ऐसे सा, ये जापान है और जापान की मेगा सिटी है टोक्यो, सो इसका आंसर है टोक्यो। सो ये थी हमारी वीडियो जो कि सिर्फ World Map को कवर कर रही थी। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम जल्द ही इंडिया के मैप को भी कवर करेंगे। और ये मैंने एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करा है, मतलब सारे चैप्टर्स के मैप को कराने की जगह जो लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स हैं उनमें से मैप वाले क्वेश्चन उठा के स्पेशली वो कराए हैं, क्योंकि इससे एक आइडिया मिल जाता है कि क्वेश्चन पेपर में पूछ क्या रहे हैं वो लोग। मतलब बच्चे पढ़ पढ़ के चले जाते हैं मैप के बारे में, लेकिन फिर वहाँ पे उन्हें कन्फ्यूजन हो जाती है, तो इस वजह से। और प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि ये तरीका ज़्यादा सही है या फिर सारे मैप, अ, कराने वाला तरीका ज़्यादा सही है। इससे मुझे एक फ़ीडबैक मिलता है। एंड अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूँगी रिप्लाई करने की। And thanks for watching.